Bluetooth Air Phone में Connect उने के बाद भी बाद वाज नहीं आ रही है तो आज की इस वीडियो में आपको बताएगा कि आप Bluetooth कनेक्ट करने के बाद भी आपके एरफोन में वाच क्यों नहीं आ रही है और आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं यह वीडियो कहीं पर भी पसंद आ जाए तो प्लिस इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजगा साथ इस चैनल को सस्क्राइब भी कर लिजगा तो चले वीडियो शुरू करते हैं यहां पर सबसे पहल है लेकिन अगर आपके यह पर यह ऊपके यह तो आपके यह यह नहीं होंगे आपके यह देखे लेना कि आपके यह ओन है यूप नो फिर फिर ओंधा ये थेखा देखा ले यह बार पर यह अभी ओन था तो अभी यह यहां पर यह ओ चुका है तो इस तरह से आप यहां पर पता करनी जगह कि आपके यह ओन है या फिर ओफ है कहीं बाद में पता लगे कि यह तो ओफ था इसलिए आपके इस एरफॉन में यह आवाजी नहीं आ रही थी तो ब्लुथूथ एरफ को इंपोर्टन सेटिंग के बारे मैं पता देता हूँ जिसके करन आपके ब्लुथूथ एरफॉन में गनेक्ट होने की आवाज नहीं आती है तो सबसे पहले आपको यहां पर अपनी ब्लुथूथ की सेटिंग में आ जाना है तो सेटिंग लाना के बाद अभी आ यहां पह देख सकते हैं तो अभी आप देख सकते हैं हमारी Bluetooth के साथ यह डिवाइस यहां पर कनेक्टिड है अभी आपको इस एरो पर क्लिक करना है अगर आपके मोबाइल में यहां पर Bluetooth एरफोन के जरी है उससे बात कर सको तो आप इस सैटिंग को यहां पर ओन कर दीजाएगा यही थी वह सैटिंग जिसको आपको ओन करकर रहे हैं इसके बाद आपके Bluetooth एरफोन में आवाज आने लग जाएगी इसके बाद भी अगर आपको कोई प्रोब्लम आए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो इस वीडियो से कुछ हैल्प मिल जाए तो प्लिस इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लिजगा तो मैं मिलता आपको किस्टन न्यू वीडियो में तब तक के लिए जहीं